हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का I to study team पर। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं DCA second semester multimedia with Corel Draw के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि मैम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताइए Corel Draw के, तो आज हम यूनिट वाइज देखेंगे, एक यूनिट से पाँच यूनिट तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। हर एक यूनिट में से हम पाँच क्वेश्चंस देखेंगे। तो आप लोग बोलोगे कि मैम टाइम नहीं है और आप पाँच क्वेश्चन एक यूनिट में करवा रहे हो, तो आपको पता है पेपर में दस क्वेश्चन आती हैं और एक यूनिट से आपको दो क्वेश्चन मिलती हैं। तो पाँच क्वेश्चन करवाऊंगी मैं आपको, इन में पाँच क्वेश्चन में से आपको मैं तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगी, आपको वो तीन क्वेश्चंस ही पढ़नी है, उनमें से आपको एक क्वेश्चन करना होगा, दो क्वेश्चन आपको पेपर में मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यूनिट एक का आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फर्स्ट, multimedia में ग्राफिक्स को महत्व समझाइए, ग्राफिक्स का वेक्टर तथा रास्टर ग्राफिक्स के बारे में बताइए, इमेज के विभिन्न एट्रीब्यूट्स को संक्षिप्त में समझाइए। ये तीनों क्वेश्चंस आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं दोस्तों। आपको याद इतना आपके पास टाइम नहीं है कि आप इनको रटो, आप इनको पढ़िए, समझिए, समझने की कोशिश कीजिए कि आप लोग किस प्रकार आप लिख सकते हो, इसे अपने अनुसार समझिए। आपको रटना नहीं है, आप दो तीन बार इसको अच्छे से रिवाइज कीजिए, आपको पढ़ना है अच्छे से ताकि आप पेपर में लिख सको। तो आप किस प्रकार जो क्वेश्चन है अगला आप अगर पूरा करना चाहो तो आप पूरा भी कर सकते हो, इसके बाकी के भी देख सकते हो। तो आपका अगला होगा इमेज, इमेज कैप्चरिंग मेथड्स को समझाइए, इमेज के, के डिफरेंट फाइल फॉर्मेट को समझाइए। तो इस प्रकार आपके यहाँ पे पांच क्वेश्चन होते हैं यूनिट फर्स्ट के। यहाँ पे स्टार्ट होता है आपका यूनिट सेकंड, multimedia में वीडियो और एनिमेशन को समझाइए, यह भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फाइल फॉर्मेट के यूज और टाइप को बताइए, ये भी आपको करना है। इसके बाद आपको करना है इसमें से इसमें से एनिमेशन को उसके यूज और टाइप्स को समझाइए, एनिमेशन के टाइप्स और उसके यूज कहाँ पे किया जाता है, डिफरेंट वीडियो स्टैंडर्ड को समझाइए और वीडियो को उसके टाइप्स के साथ समझाइए। तो आपको इसमें से दो क्वेश्चन बताऊँ, तीन क्वेश्चन बताऊंगी मैं आपको। डिफरेंट वीडियो स्टैंडर्ड को समझाइए, एनिमेशन के यूज बताने हैं आपको, और multimedia में वीडियो और एनिमेशन भी आपको ये तीनों फर्स्ट थर्ड फोर्थ क्वेश्चन करना है। आती है आपके अगला थर्ड यूनिट आती है आपकी, तो इसमें से आपको करना है Corel Draw के यूज और एडवांटेज के साथ बताना है, यूज और एडवांटेज बतानी है। इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन होता है यूजर इंटरफेस को विंडोज पैनल का वर्णन कीजिए, पैनल्स और लेआउट के डिफरेंट साइज और फॉर्मेट को समझाइए। तो इसमें से आपको फर्स्ट करना है, सेकंड और थर्ड करना है, और इसका आपको इसमें से चार क्वेश्चन करने हैं। अगर आप चाहो तो फर्स्ट वाला नहीं, सेकंड वाला छोड़ सकते हो, सेकंड वाला सेकंड वाला अगर आपको नहीं करना, अगर आपको सेकंड वाला नहीं करना तो आप छोड़ सकते हो। इसमें आपको करना है, इसमें आप कर सकते हो फर्स्ट, थर्ड और आपको फिफ्थ वाला करना है। इसमें आपको समझाना है, इसका फिफ्थ का आपका क्वेश्चन है, निम्न को समझाइए। इस प्रकार आपका क्वेश्चन आएगा, फाइल लेआउट एंड प्रॉपर्टीज हो जाएगा और इसके बाद object and using colour profile या फाइल्स हो जाएगा। इसके बाद आपकी यूनिट चार आती है। यूनिट चार में आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, टेस्ट टूल्स और उसकी प्रॉपर्टीज को विस्तार से समझाइए, वेक्टर ग्राफिक्स को उसके एडिटिंग टूल्स को समझाइए। तो आपके दोनों दोनों ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो आप इनको एक बार जरूर कीजिए। इसके बाद आपका थर्ड क्वेश्चन आता है create and editing shapes, drawing and editing curves. इसके बाद आपको फोर्थ आता है Corel Draw में इमेज को ग्राफिक्स इम्पोर्ट करने की प्रोसेस को समझाइए। तो Corel Draw में आपका इसका फोर्थ क्वेश्चन आप कर सकते हो, थर्ड को आप चाहो तो छोड़ सकते हो, आप फर्स्ट सेकंड और फोर्थ करना है आपको इसमें से। मैंने आपको इसमें चार क्वेश्चन ही बताए हैं। इसके बाद आता है आपकी यूनिट पाँच। यूनिट पाँच में से आपको क्वेश्चन करना है, तीनों क्वेश्चन करना है। बॉर्डर और पेज अरेंजमेंट को समझाइए, टेक्स्ट के साथ मास्किंग इफेक्ट को यूज कीजिए और ऑब्जेक्ट के साथ भी मास्किंग यूज, मास्किंग इफेक्ट का यूज करना है। दो तरीके से होता है, ग्रिड एंड रूल, रूल्स को का उपयोग कीजिए। तो आपको इस प्रकार यहाँ पे मैंने आपको क्वेश्चंस बताए थे। तो जो आगे की फर्स्ट सेकंड थर्ड यूनिट में तीन चार पाँच पाँच क्वेश्चन हैं, चार और पाँच यूनिट में एक में चार में चार क्वेश्चन है, पाँच में तीन क्वेश्चन है। तो ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है आपको, इनमें से तीन तीन क्वेश्चंस मैंने बताए थे, फिर से रिपीट कर देती हूँ मैं आपको। पहले वाले में आपको फर्स्ट वाला करना है, सेकंड वाला और थर्ड वाला करना है, तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करनी है। इसके बाद यूनिट सेकंड में हो जाएगा आपका फर्स्ट हो जाएगा और थर्ड और फोर्थ हो जाएगा। इसके बाद यूनिट थर्ड में आता है आपका फर्स्ट हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा और फिर सॉरी फर्स्ट थर्ड और फिफ्थ हो जाएगा। तो आप ये कर सकते हो। और आप फोर्थ एक बार फोर्थ भी ज़रूर करें। Corel Draw की वर्क स्पेस और टूल्स पैनल्स किट को समझाइए, तो ये आपका आ सकता है। आपका फर्स्ट थर्ड फोर्थ और फिफ्थ वाला आपको चार करनी है इसके। इसके बाद आपका यूनिट चार में फर्स्ट आ जाएगा, फर्स्ट सेकंड और आप इसका फोर्थ कर सकते हो, और पाँच के आपको तीनों करनी है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे Corel Draw के DCA 2nd semester के, और आप लोगों को ये अच्छे से एक बार रिवाइज करनी है, अच्छे से दो तीन बार आप पढ़ोगे, आप ऐसे अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, समझ कर पढ़िए कि आप लिख सको पेपर में। आपका मंडे के दिन पेपर है तो आप अच्छे से करिए इनको, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है आपको, दस से पाँच पंद्रह क्वेश्चन, दस पंद्रह क्वेश्चन ही होंगे। आप अच्छे से एक दो बार रिवाइज कीजिए, आपके पास एक दिन है पूरा, आप कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.